एक पुराना पैलेट एक नए टीवी में बदल सकता है। इस पर फिर से लालीलू आ रहा है। इस पर हर दिन नई वीडियो आती है। आज कैटी अच्छे मूड में नहीं है। वो अपने पसंदीदा कैफे में आई है। ये रही आपकी ड्रिंक। इसमें पानी मिला हुआ है। ओह नहीं, बारिश शुरू हो गई। ओह खैर, कैटी घर भीग कर आई। मैं क्या करूं? शायद मुझे किताब पढ़नी चाहिए। बोरिंग है। ओह, मैं टीवी देखूंगी। क्या ये चल नहीं रहा? क्या दिन है। एकदम से टीवी चल गया।
Wow.
ये तो लालीलू है। वुहू, मेरा दिन ठीक हो गया। मुझे पता था ये इतना बुरा नहीं होगा। एक ब्रश को काटें, इसे हैंडल पर चिपकाएं, इसमें क्ले भरें। हमने आईलैश ब्रश से ब्रिसल्स बना लिए। इसे ब्राइट रंग से रंगें। ढक्कन का एक क्लियर टुकड़ा जोड़ें। ओह, इस हैंडल से वैक्यूम करना बहुत अच्छा लग रहा है। बच्ची मजे कर रही है और उसकी माँ को सफाई करनी है। खिलौनों को संभालने में ज्यादा वक्त नहीं लगता और ये म्यूजिक के साथ करने में और ज्यादा मजेदार बन जाता है। गंदगी को अलविदा कहो। इस वैक्यूम को बहुत काम करना है। मॉम ने फर्नीचर को भी वैक्यूम कर दिया। जब तक बच्ची अपने बने के साथ खेल रही थी, माँ ने सब कुछ साफ कर दिया। फिर और अब परियों की कहानी सुनने का समय है। पाउडर के ढक्कन को टिफनी रंग में रंगें। इसे क्रेप फैब्रिक में लपेटें। आजकल टेसल्स इंटीरियर डिजाइन में बहुत चल रहे हैं। ब्रश के हैंडल को हाईलाइट करें और इसे मेटल जैसा दिखाने के लिए पेंट करें और लैंप जलाने के लिए छोटी रस्सी लगाएं। एक विंटेज लैंप किसी भी कमरे को बेहतर बना सकता है। कमरे में दादी अपनी चाय के कप के साथ आती है। कितनी आरामदायक जगह है। बिल्ली अपने आप को सहलवाना चाहती है। ओह, मुझे अपनी जवानी के गाने याद हैं। दादी ने रिकॉर्ड प्लेयर में वाइनल रिकॉर्ड लगाया। गानों ने इन्हें जवानी का समय याद दिला दिया। दादी ने ताली बजाकर लाइट चालू कर दी। यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है। साथ ही उनका पसंदीदा म्यूजिक चल रहा है। ये एक बढ़िया शाम है। मैं अपनी बिल्ली के लिए कुछ बुनूंगी। एक पुराने पैलेट में बहुत सा मेकअप छिपा हुआ है। बीच के हिस्से को निकालें। फोम पेपर पर पैलेट को आउटलाइन करें। खिड़की वाली एक दीवार चिपकाएं। साथ में सीढ़ियां भी लगाएं।
और पर्दे धूप को रोकेंगे। और लेमिनेट लगाएं। सामने वाले कमरे में मुलायम कारपेट है। लाइट क्ले के बॉल से फर्नीचर बनाएं। ये पीला काउच बहुत प्यारा है। एक के बाद एक घर में नया फर्नीचर आता जा रहा है। अब ये काफी आरामदायक लग रहा है। रपुंज़ल, तुम्हारे नए घर के लिए बधाई हो। मैरी के पास हमेशा कुछ न कुछ मेकअप होता है। हमें थोड़े खिलौने डालने होंगे। एक चलता फिरता घर हमेशा आसानी से काम आ सकता है। फर्नीचर को जगह पर रखो। रपुंज़ल अंदर डिजाइन देख रही है। हमने खेल लिया, अब जाने का समय है। मेकअप बैग बैकपैक के अंदर जाएगा। एक डिब्बे को चमकीले फोम पेपर से ढकें। कोनों को सजावटी रिब्बन से सजाएं। हमने अपने मेकअप टेबल पर क्यूट ड्रॉर्स लगाए हैं। प्लास्टिक स्क्यूअर से क्लियर बैग बनाएं। ऐसा लग रहा है जैसे टेबल उड़ रहा हो। एक पुराने पैलेट का शीशा डॉल्स के लिए सही साइज है। इसे क्रिस्टल से सजाएं। ओह, बहुत सी सुंदर लड़कियों ने इसमें देखा है। वो मदद के लिए ब्यूटी स्टूडियो गई। मुझे पार्टी में बढ़िया दिखना है।
Hmm.
कोई दिक्कत नहीं, आओ आराम से बैठो। इसके बालों पर प्रोडक्ट लगाना मुश्किल है। ओह, बहुत ज्यादा है।
Yeah.
क्या हम एक्सेसरीज लगाएं? आपको कौन सा गुलाब पसंद है? दोनों। काफी सारे लगाना। वो शीशे में अपना नया लुक देखने आई। बढ़िया, मैंने ऐसा ही सोचा था। चलो स्किन टोन को सही करें। ये बिल्कुल इंस्टाग्राम के लिए फिल्टर की तरह लग रहा है। अच्छा परफ्यूम लुक को पूरा करेगा। शुक्रिया, अब मैं पार्टी की स्टार बन जाऊंगी। एक प्लास्टिक बॉल गोल आर्म चेयर बन सकती है। कुशन्स के लिए डिटेल्स बनाएं। वाह, ये बहुत मुलायम है। पॉम पॉम्स उड़ने लगे। जल्दी बॉल को सजाने के लिए इधर आओ। सबको ये लाइट चेयर अच्छी लगती है। ये दिन सैर पर जाने के लिए बढ़िया है। ये शांत नहीं रह सकती। हमारे पास काफी समय है। चलो बैठें और बातें करते हैं।
Yes.
बच्चे को बड़ों की बातों में कोई दिलचस्पी नहीं है। वो घास में खेलना चाहती है। छोटी बच्ची को बॉल मिल गई। ये झूला। उप्स, गिर गई। आह, तुम ठीक हो? तुम्हें लगी तो नहीं? हनी, झूले पर बिना किसी बड़े के नहीं बैठना। मास्क के खाली डिब्बे से एक ऑटोमैन बन सकता है। एक सर्कल बनाएं।
इसे मोतियों और सीक्वेंस रिब्बन से सजाएं। ये आरामदायक और ट्रेंडी है। डेमी आराम से किताब पढ़ना चाहती है। मुझे आरामदायक पोजीशन कभी नहीं मिल सकती। मैं इस पुरानी चेयर पर बैठकर ध्यान नहीं दे सकती। मैंने एक फैसला कर लिया, मैं खुद एक आरामदायक चेयर बनाऊंगी। ड्रॉअर में से उसने कैंची और कपड़ा निकाला। खैर, चलो शुरू करें। ये डेमी ने इस पुरानी चेयर को बदल दिया। ये काफी बेहतर है। ये अच्छी दिख रही है और इस पर पढ़ना ज्यादा आरामदायक है। कार्डबोर्ड पर मेकअप स्पॉन्ज को आउटलाइन करें। ब्रश के हैंडल्स को वुडन लेग्स बनाएं। इसे इस तरह राइनस्टोन रिबन से लपेटें। पिछले हिस्से और सीट को जोड़ें। ये कुर्सी विंटेज लग रही है। ये शायद शाही डाइनिंग रूम में इस्तेमाल की गई हो। माँ और बेटी ने म्यूजियम जाने का सोचा। वाह, समय कितनी जल्दी बीत गया। म्यूजियम बंद होने वाला है। माँ, चलो हमें पहुंचना होगा। कमरे बहुत अच्छे लग रहे हैं। बढ़िया। माँ, ये चेयर देखो, फोटो खींचो। हमारे आसपास सब कुछ कितना शाही है, लेकिन सबसे दिलचस्प चीज के आसपास फेंस लगा है। ओ यंग लेडीज, ये शाही कुर्सी है। क्वीन ने खुद इस पर बैठकर खाया था। प्लीज, क्या हम इस पर बैठकर फोटो खींच सकते हैं? सिक्योरिटी गार्ड ने इधर उधर देखा। ठीक है, क्योंकि यहाँ कोई नहीं देख रहा। खुशी से लड़की थ्रोन पर बैठी। <laughs> मुझे लगता है तुम्हें इसकी जरूरत है। शुक्रिया। हम म्यूजियम की इस ट्रिप को लंबे समय तक याद रखेंगे।
Bye.
एक पुराने पैलेट से काउच बनाएं। कुछ टुकड़े काटें। इसे सिंथेटिक स्टफिंग से ढकें। ऊपर कपड़ा लगाएं। फिर काउच बनाएं। ये बहुत स्टाइलिश लग रहा है। सोफे के नीचे से आसानी से सफाई करने के लिए नेल पॉलिश के ढक्कन से ऊंची लेग्स बनाएं। मुझे इसे अपने पास रखकर बहुत खुशी होगी। कंसल्टेंट कस्टमर्स के लिए अपनी दुकान तैयार कर रहा है। ये रही पहली कस्टमर। मुझे अपने नए घर के लिए कुछ अफोर्डेबल पर कंफर्टेबल और स्टाइलिश काउच चाहिए। क्यों नहीं, मेरे साथ आइए। ये कैसा रहेगा? ये अच्छा है, पर कुछ तो सही नहीं है। ये बहुत सख्त है। नहीं, ठीक है, ये कैसा रहेगा? वाह, ये बढ़िया काउच है। ये एकदम सही है, मैं ये लूंगी। चलो कैश रजिस्टर पर चलते हैं। स्टेसी मूवर्स का इंतजार कर रही है। काउच आखिरकार पहुंच गया। प्लीज साइन करें। शुक्रिया, ये मेरा ड्रीम काउच है।
Bye.
Cindy, आ जाओ, मैं आ चुकी हूँ।
वाह, कितना प्यारा काउच है। हमें इसका जश्न मनाना होगा। लड़कियां बहुत खुश हैं। ओह, ये नेल पॉलिश की बॉटल्स बहुत स्टाइलिश हैं। इन्हें रंगें और इसे लेस रिबन से सजाएं और बॉटल नेक को सजाएं। फूल इस वेस में बहुत प्यारे लग रहे हैं। अब पोल्का डॉट्स का समय है। अपना पसंदीदा पौधा डालें और मिट्टी को दबाएं। अब सब मैच कर रहा है, फूल और डिजाइन दोनों। लिली को पौधे पसंद हैं, तभी उसका पूरा घर पौधों से भरा हुआ है। जब कोई देख नहीं रहा होता तो वो इनसे बातें भी करती है। कौन है? कोई आने नहीं वाला था। लिली, मुझे याद है तुम्हें फूल पसंद है। ये तुम्हारे लिए।
Wow.
खुशबू अच्छी आ रही है। शुक्रिया, मैं अभी आती हूँ।
Hmm.
शायद उसे फूल पसंद नहीं आए। मैं वेस्ट लेने गई थी।
Ah.
अब ये फूलों की शान बढ़ा रहे हैं। ये सब बहुत सुंदर है।